करोना से सिर्फ एक या दो टका लोग मर सकते हैं मगर उसके बारे में बहुत सारी दहशत पैदा हूँ इसके बारे में मैं बातचीत कर रहा हूँ हम उसे कैसे बस सकते हैं तो आई आपका स्वाज़त है मेरा नमें डॉक्टर दीपक क्याएकर में मनोवीकार सेक्स रोग सम्मू हनता था वैसे नम्मुक्ट देंगे हूँ महाराष्ट में मुंबई पुना अकॉलाम नागपुरियां प्रैक्टिस करता हूँ करोना वाइरस अभी महाराष्ट में भी काफी पेमा निपाया हुआ है और कभी सारे रुगन भी उसमें डिटेक्ट हो रहे हैं करोना से हम आसानी से बस सकते हैं उसमें क्या हुआ है कि एक तो स्मार्टफोन के वज़े से सोशल मेडियां इलेक्ट्रोनिक मेडिया अगबार इसके बहुत ज्यादा उसका फैला हो रहा है एक्चुली इतनी दहशत लोगों में आ चुकी है तो दहशत दूर करने के लिए मैं कुछ बाते आपको बता रहा हूँ वह आप जरा उसका पालन करते हैं तो आप करोना से बस सकते हैं एक तो क्या है कि अनाज जो आप खाते है वह अनाज पुरा पका हुआ मतलब पुरा बॉइल जो अनाज है वह खाना ची मतलब अब खाने में कंप्लेटली बॉइल फूट नमर दो रोज कम से कम तीन लीटर पानी पी नीन साथ से आट घंटा लो स्ट्रेस लेना नहीं दूंपरपान और शराब इससे दूर रहो तो नाग गलना और थूक यह आती है तो वह करोना नहीं है क्योंकि करोना का जो समसर्ग होता है उसमें खal कMac नाग जो है उसूका रहाता है थूक नहीं आती तो वह में देखना चिए कि नाग गल रहा है और थूक आँ यहको जाए है तो वह करोना नहीं है ह寄ना चाहिये है अशहा कि चिकन में ऐसा कुछ पाय अ कि हुए पर भी मॉर्णा थालना चिए चिना ओ ज मैं बिलकरान करोना मिटाल सकते हैं ऐसा कुछ भी नहीं है लेसुन से कुछ नहीं होता एक से दो टक्का लोगुंके ही मुरूत्य हो रही है मगर ऐसा लोगों को लगजा कि करोना हुआ मतलब मर गया ऐसा नहीं है इसका फैला पहुत जादा हो रहा है इसलिए डर है क्यों है 100 लोगों को होता है और 1 मर जाता है तो एक बात होगी और 1 लाख लोगों दिरुशका एक टका मर गया तो बहुत ज्यादा पैमाने पे होते है इसलिए उसका डर क्या है कि पच्छन संस्ता का ये विकार है गले में खर्रासे होती है उससे फेपड में बादा होती है आई ग्रेड फीवर ज्यादा बुखार आता है और स्वास लेने में तकलिफ हो जाती है और फिर उसमें फिर सेकंडरी इंफेक्शन और ज्यादा बुखार पर बेवशी और आदमी मर सकता है क्या कि कुछ लोगों ने तो अभी बहुती केर लेना ची वह गरोदरमाता फिर जिनको उच्च रक्तदाव है रक्तचाब है, हाइप्रेडेंशन डाइबिटीस, मदुमेह की बिमारी किड्नी के प्राब्लेम कैंसर जिनको है और कैंसर की दवा है दमा है, अस्थमा है पुराना कफ है तो ऐसे लोगों ने तो बहुत ज़्यादा केर लेना ज़रूरी है हमने क्या करना चीए तो गरम पानी पियो जितना ज़्यादा समय पीते हैं तो उतना गरम पानी पिने का है जादा समय में धूप में रहो क्योंकि गर्मी में यह वाइरुस तिकता नहीं है, ठंडा खाना या पिना आमने टालना ची, क्या होता है हाथ के ऊपर यह जो विशानु है यह पांदस मिने टिकते हैं, तो हमने कभी भी कहीं भी हाथ लगाते हैं, तो हाथ सेनिटाइसर से, हैंड वास से धोना चीजिसमें कम अपना चीजिएगा, हाथ से गनता गंटे जिवित रहता है, जिसमें 60% अल्कोरी उसे दोना चीए और हाथ अपना बार-बार मुह को नाको और आग को नहीं लगाना चीए तो यह प्रिकॉशन लेते हैं तो काफी सारा और बहुत जादा भी तो गौवर्मेंट में बहुत बैन लाया है कि बड़ी-बड़ी जाएगी तो गौवर्मेंट के तरफ से काफी सारे प्रिकॉशन ले जा रही है मगर उसमें कोई ऐसा बहुत जाना डरने का कारण ने डर के बहुत प्राब्लेम हो रहा है तो यह एसी प्रिकॉशन लेते हैं तो करोना होने के बाद में बस सकते हैं ऐसा नहीं है क्योंकि आप प्रिकॉशन लेंगे और अपने आपको अच्छे सहत में रख सकेंगे थैंक यू बेरी मच्च ट्रिकॉशन लेख में बस